हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। राधे कृष्णा, जय श्री राम। और आज देखो हम क्या बना रहे हैं। तो हमारे पास आज बनाने के लिए सब्ज़ी क्या थी, शाम के बज रहे हैं पाँच, और पाँच बजे ये मैं सोच सोच के परेशान हो गई थी। गर्मियों में बड़ी दिक्कत होती है सब्ज़ी की। तो बच्चों से डिसाइड हुआ कि आज बना लो मम्मी पनीर की भुजी। तो ये मैं बना रही हूँ पनीर की भुजी। और ऐसे मैंने कैसे बनाई है जो आपको पता होगा, अमृतसरी भुजी बना रही हूँ। और हम नॉर्मल बनाते हैं, जैसे रोज़ थोड़ा लिया बना लिया कर लिया, लेकिन ये बिल्कुल अलग है। पूरा वीडियो देखेंगे आपको पता चलेगी। और वीडियो को पूरा वॉच किया करें और मुझे जैसे प्यार देते हैं ढेर सारा प्यार दीजिएगा। और मुझे आपके प्यार की और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मैंने कद्दूकस कर लिया बिना उसके प्याज, टमाटर मैंने कद्दूकस कर लिए हैं। और ये मैंने पाँच छः कली ली हैं लहसुन की, और प्याज और टमाटर कद्दूकस करके रख लिए हैं। इसमें डालूँगी हरी मिर्च, दो से तीन हरी मिर्च डाली है मैंने। और इसको मैं काट लूँगी मिर्चों को, क्योंकि बड़ी है ना मिर्चें, तो थोड़ा दिक्कत देंगी, क्योंकि ये मेरे पास दूसरे वाला है, दूसरे वाला जो कुटना होता है वो नहीं है, बड़ा वाला है। तो बड़े वाले में छोट थोड़ी चीज़ें ना पता ही नहीं चलती है, तो इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ। तो इसको ये इसमें भी बहुत अच्छे से कुट जाता है और अच्छी बनती है। तो उसके लिए मैंने इसमें कूट लिए हैं ये मिर्चें और लहसुन, इसको मैंने कूट लिया। आपके पास में अदरक है तो अदरक भी डाल लें, मेरे पास अदरक नहीं है, ख़त्म हो रहा था, तो मैंने सिर्फ लहसुन और मिर्च का पेस्ट बना लिया, कूट लिए मतलब जैसे दरदरी सी होती है ना, वो वाली मैंने पेस्ट बना लिया है। अब मैं रखूँगी गैस पे ये फ्राई पैन और इसमें डालूँगी मैं सरसों का तेल। ये सरसों के तेल में ही अच्छी बनती है। आप घी या मूंगफली का तेल या रिफाइंड में बनाओगे तो इतना इसमें टेस्ट नहीं आता, हमें तो आता नहीं है क्योंकि हम खाते नहीं हैं वो। तो वैसे ही इसका ना सरसों के तेल का एकदम अच्छा टेस्ट आता है, तो बहुत अच्छी लगती है ये भुर्जी। और तो मैंने इस पे रख दिया ये फ्राई पैन और मैं चली गई थी थोड़ा सा दही लेने। अंदर से फ्रिज से दही निकाला और इसको मैंने निकाल लिया। ये मेरी दो चम्मच दही ली है मैंने और इस दही को मैं फेंट लूँगी।
अब मैं इसमें डालूँगी सरसों का तेल गर्म होने के लिए। एक बड़ा चम्मच इसमें मैंने तेल डाल दिया है। ये आपको लग रहा होगा डब्बे से डाला है, लेकिन मुझे अंदाज़ा है क्योंकि मैं किचन में काम करती हूँ, मुझे अंदाज़ा है औरत की क्या ज़िंदगी है। बस यही ज़िंदगी है कि बस अपना किचन को संभालो, घर को संभालो, बच्चों को संभालो और जो डिमांड हो उसको बना के दो। आज बहुत ज़्यादा डिमांड थी इसकी, क्योंकि मैं कई बार बना चुकी हूँ और मैं बच्चों को बना के भी देती हूँ। मैं खुद कुछ कभी मैंने पनीर आज तक नहीं खाया, लेकिन मैं खुद नहीं खाती हूँ, बच्चों को ज़रूर बना के देती हूँ। माँ है ना, आप कुछ नहीं खाएगी लेकिन बच्चों के लिए जो मांगेंगे वो बनाने की कोशिश करेगी। तो मैं भी आज बना रही हूँ, ये मैं कई बार बना चुकी हूँ, तो बच्चों को अच्छी लगती है तो मैं ये बना के दे रही हूँ। माँ ऐसा शब्द है ना कि बच्चों की हर डिमांड को माँ पूरी करती है। एक संस्कार, एक अच्छाई, एक बुराई एक माँ ही सिखा सकती है, पिता नहीं सिखा सकता बच्चों को। तो ये देखो मैंने इसमें डाला पानी, जो मैंने पेस्ट बनाया था ना अदरक का, लस उसका मिर्च का और लहसुन का, तो उसमें मैंने पानी डाल के इसमें डाल लिया दही के अंदर, क्योंकि वेस्ट नहीं जाएगा और दही भी हमें पतला करना था थोड़ा। इधर हमारा प्याज भुन रहा है और इसको हम गोल्डन ब्राउन करेंगे प्याज को। अच्छी सिम गैस पे ही बनानी है, ज़्यादा तेज़ गैस पे बनाओगे तो भूजी में मज़ा नहीं आएगा बनाने का। बहुत इसको थोड़ा सा धैर्य रख के बनाना होता है, क्योंकि इसकी प्याज जो होती है ना, आजकल की पता नहीं प्याज कैसी आ रही है, जल्दी से भुनती ही नहीं है। तो मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ तो फट से ये भुन जाती है। और मैंने सिम गैस के ऊपर ये तो इसको मैंने इसमें सारे मसाले मिक्स कर लूँगी मैं। इसमें मैंने डाला है धनिया, हल्दी और पिसा हुआ जीरा, भुना हुआ जीरा, ये सारे मसाले मैंने इसमें डाल लिए हैं। पिसा हुआ जीरा और भुना हुआ जीरा डालोगे ना तो भूजी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैं गरम मसाला बाद में डालती हूँ, पहले नहीं डालती हूँ। और ये देखो मेरे हाथ से गर्म हो गया था तो ये मेरे से छूट गया। और ये मैंने थोड़े से टमाटर बचा के रखे हुए हैं, क्योंकि मैं इसको अपने लिए सब्ज़ी बनाऊंगी, अपने और हस्बैंड के लिए अलग से बनाऊंगी। तो मैंने ये टमाटर बचा लिए हैं और ये मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ।
और बस अब मैं इसको थोड़ी देर में इसको डाल दूँगी, क्योंकि और मैं साथ के साथ सफाई भी कर देती हूँ, क्योंकि गंदगी अच्छी नहीं लगती और किचन भरा हो तो बिल्कुल ही मज़ा नहीं आता सब्ज़ी सुब्ज़ी बनाने का। तो मैं साथ के साथ साफ़ भी करती रहती हूँ किचन को, कि मेरी किचन थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा कि हम किचन में क्या करें जो सा ये अच्छी लगे। मतलब किचन खुली है, ओपन है, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा है इसमें बनाने में, करने में। सब्ज़ी रोटी बनाती हूँ, मेरा मन दुखी होता है। मेरे को किचन चाहिए एकदम फर्स्ट क्लास। तो देखेंगे जैसे भगवान ने कराना है। इसमें मैंने डाला ये मसाला जो पानी में घोल के रखा हुआ था। आप इसको पाँच मिनट पहले घोल के रख देंगे ना तो इसको बहुत अच्छे से हो जाता है मसाला, मतलब भीग जाता है ना, तो अच्छी बन जाती है, ग्रेवी सी बन जाती है। और जो बिना प्याज लहसुन के बनाते हैं उसके लिए तो ये सबसे बेस्ट है कि सारे मसालों को भिगो के रख दो, उसमें थोड़ी सी हींग भी डाल दो, तो फिर देखो सब्ज़ी का मज़ा दूना हो जाता है। तो ये हमने भून इसको पानी डाल के अब अच्छे से इसको पकने देंगे। और ये भी नहीं है कि इसमें बहुत सारा तेल भी चाहिए। नमक डाल दिया, थोड़ा पहले डाला था, थोड़ा अब डाल दिया। और बस अब इसको हम पकाएंगे अच्छे से, खूब सारा पका लेंगे इसको। उसके बाद फिर ये देखो ये भी गया। तो कभी-कभी होता है ना कि दिमाग कहीं होता है और घर में काम कुछ और कर रहे होते हैं। अब मैं पनीर को क्या करूँगी, कद्दूकस कर लूँगी। अगर आपका पनीर सॉफ्ट है तो आप हाथ से भी कर सकते हैं। वैसे इसको कद्दूकस करके डालेंगे ना तो बहुत अच्छी भुजी बन के तैयार होती है। इसमें डाली मैंने कसूरी मेथी, देखो कैसा कलर आ रहा है इसके ऊपर। और इसने तेल को अलग कर दिया है। मसाले भुन चुके हैं तो तेल अलग हो जाएगा। अब यही पहचान है मसाला भुनने की कि जब तेल बाहर हो जाए मसाले से तो समझ लो कि हमारा मसाला अच्छा पक चुका है। तो ये मसाला हमारा बन के हो गया है रेडी। और हम क्या करेंगे, इसको अभी और थोड़ा पकाएंगे। अब ये इसने तेल छोड़ दिया ना अच्छे से। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी और पानी डाल के दोबारा से फिर उबालूंगी। पहले पानी डाला था उसको मैंने बिल्कुल जला दिया और जलाने के बाद जब हमारे मसाले अच्छे से पक गए तो फिर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया इसमें। थोड़ा सा इसमें सब्ज़ी मसाला डाल दें, तो मैं सब्ज़ी मसाला नहीं डालूंगी क्योंकि मेरा ख़त्म हो चुका है। मैं बनाऊंगी, मैंने घर पे ही बनाया था और ख़त्म हो चुका है, तो दोबारा से बनाऊंगी। तो ये देखो मैंने डाला इसमें ये पनीर। इतनी चाट चाट के खाई थी सबने, सब्ज़ी कम पड़ गई। और ये तीन लोगों के लिए थी सब्ज़ी, सिर्फ तीनों ने खानी थी, हम दो ने खानी थी दूसरी सब्ज़ी, क्योंकि हम टिंडे बना लेंगे अपने लिए और ये बच्चों के लिए हमारा भुजी बन के हो रही है तैयार। अब इसको मैं क्या करूँगी, बिल्कुल सिम गैस के ऊपर ढक के थोड़ी देर पका लूँगी।
इसमें डाला मैंने ये घर पे ही बना हुआ ये मसाला है, लेकिन ये सब्ज़ी मसाला नहीं है, ये ऐसा मसाला है, इसमें मैंने सारी चीज़ें पीसी हुई, लाल मिर्च, धनिया, थोड़ा सा लहसुन, हींग, मेथी, तो इसको मैंने पीस के ये बिल्कुल बारीक मसाला बना के रखा हुआ है। इसमें हल्का सा चाट मसाला डाला हुआ है, तो इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इस इतनी अच्छी बनी थी ये भुजी, बच्चों ने, दोनों बच्चों ने और इन बहुत अच्छे से खाई, ये सारी चाट चाट के खा गई, सब ख़त्म कर दी थी और कम पड़ गई। तो ये देखो हमारी सब्ज़ी। तो आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो भुजी की, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और सब लाइक, शेयर और कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लग रही है मेरी ये रेसिपी, ये भुजी की रेसिपी कैसी लग रही है, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और अच्छी लग रही है, आप ऐसे ही बनाते हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि हम बनाते हैं, और नहीं बनाते हो तो एक बार मेरी तरह से जैसे मैंने बताया वैसे बना के देखें, आपकी भुजी चाट चाट के खाएंगे, आपको सभी पूछेंगे आपने भुजी कैसे बनाई है। और बस अब हमारी भुजी बन के हो गई है तैयार। तो मैंने इसमें क्या डाला, ये डाला मैंने मक्खन की थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी क्यूब्स बना ली थी और मैंने इसमें डाल दी। तो इसका एक मज़ा अलग हुआ, बड़ी लाजवाब ये सब्ज़ी बन के तैयार हुई थी, मन खुश हो गया बनाते हुए। तो चलो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय।